For more news updates, do subscribe, like, share and comment. Clipper28.
पूर्व मुख्यमंत्री व विधायक डॉ.रमन सिंह ने Chhattisgarh विधानसभा में प्रस्तुत आर्थिक सर्वेक्षण के प्रति व्यक्ति आय पर आई गिरावट को 20 वर्ष में पहली बार आई गिरावट बताया और इसके लिए भूपेश बघेल सरकार की गलत नीतियों को जवाबदार बताया।
आज वर्ष 2020-21 का आर्थिक सर्वेक्षण प्रस्तुत हुआ और ये आर्थिक सर्वेक्षण किसी भी राज्य के आर्थिक स्थिति के बारे में पूरे के पूरा विवरण रहता है। और मैं कह सकता हूँ कि Chhattisgarh की आर्थिक स्थिति जिस प्रकार इस दो साल में चौपट हुई है, और कल ही मैंने इसके लिए भूपेश सरकार को चेताया था कि आर्थिक रूप से Chhattisgarh बदहाली की ओर जा रहा है और ये सर्वेक्षण में इस बात को स्पष्ट कर दिया। आज के हम सकल घरेलू उत्पाद में 2019-20 की तुलना में एक दशमलव सात सात प्रतिशत की गिरावट, जीडीपी में जो गिरावट आई है, और उसके साथ ही साथ उद्योग क्षेत्र में पाँच दशमलव दो आठ प्रतिशत की कमी आई है। आ, ये अजीब बात है कि पिछले 20 वर्षों से हम आर्थिक सर्वेक्षण देख रहे हैं, पर पहली बार हुआ है कि प्रति व्यक्ति आय में हमेशा आर्थिक सर्वेक्षण में उत्तरोत्तर वृद्धि दर्शाता है। पहली बार ये हो रहा है कि प्रति व्यक्ति आय जो इस साल 2020-21 का देखें तो पिछले साल से पॉइंट वन फोर की कमी आई है। ये बताता है कि राज्य की स्थिति क्या स्थिति है और इसको यदि सुधारा नहीं गया तो निश्चित रूप से Chhattisgarh और ख़राब स्थिति की ओर आगे बढ़ेगा।
Clipper28 के लिए मुकेश वर्मा की रिपोर्ट।